Deled 1st year और 2nd year के विद्यार्थी जहां एक और अपने परीक्षा टाइम टेबल और एडमिट कार्ड का इंतजार कर रहे हैं, वहीं दोस्तों दूसरी ओर शाला दर्पण पर आपका एक बार फिर से शेड्यूल अपडेट कर दिया गया है, जिसे देखकर एक बार तो आप भी हैरान हो जाओगे कि यार शिक्षा विभाग क्या करना चाह रहा है। तो देखिए दोस्तों, सीधा हम शेड्यूल पर चलते हैं। शेड्यूल पर आप फर्स्ट पॉइंट देख पा रहे हैं, आपके एग्जाम एप्लीकेशन फॉर्म की डेट बढ़ा करके सितंबर 30 कर दी है। अब ना जाने कि कौन स्टूडेंट्स अपना फॉर्म भरने से वंचित रह रहे हैं जिनके लिए ये डेट बढ़ाई गई है। साथ ही दोस्तों आपके एग्जाम एप्लीकेशन फॉर्म का वेरिफिकेशन भी अक्टूबर 1 तक आप कर पाएंगे। आगे देखिए दोस्तों और भी अपडेट्स हैं। यहाँ पर आपका एग्जाम सेंटर सिलेक्शन की प्रोसेस, जिसके बारे में हमें आज तक पता नहीं चला कि हमारा सेंटर सेलेक्ट हम करेंगे या कॉलेज वालों ने कर दिया, कुछ भी नहीं पता चला। उस डेट को भी दोस्तों यहाँ पर सितंबर 30 तक बढ़ा दिया गया है। अब दोस्तों आपकी परीक्षाएं दिन दिन लेट होती जा रही हैं। विभाग ने इस बारे में भी दोस्तों कोई भी ऑफिशियल जानकारी नहीं आ रही है कि आपकी परीक्षाएं कब तक करवाई जा सकेंगी। नवंबर तक भी दोस्तों सिर्फ हम एक्सपेक्टेड डेट यहाँ पर ला रहे हैं, कोई भी ऑफिशियली जानकारी नहीं है। इसीलिए दोस्तों मैंने पिछले कई वीडियोज़ में कहा था कि आपको अपनी परीक्षा जल्द करवाने की मांग करनी है। Twitter अगर आप यूज़ करते हैं तो ट्वीट करना है विभाग को, या फिर शाला दर्पण पर जो हेल्प एंड सपोर्ट में जो कॉन्टैक्ट नंबर्स दिए हुए हैं संभागवार, उन पर आपको कॉन्टैक्ट करके परीक्षाएँ जल्द करवाने की मांग करनी है। बट दोस्तों इसमें भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने मेरा विरोध किया कि नहीं, आप तो गलत जानकारी देती हो, आप तो स्टूडेंट्स को डीमोटिवेट करते हो। एक कमेंट तो ऐसा था जिसने मुझे काफ़ी हर्ट किया कि यूट्यूबर्स को क्या दिक्कत है, हमारी एग्ज़ाम्स हो या ना हो, जल्दी हो या बाद में हो। तो मुझे तो दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है, आपकी परीक्षाएं जल्द होंगी तो आपका बेनिफिट है, अगर नहीं होंगी तो आपका ही नुकसान है। मेरा इसमें कुछ नहीं जाने वाला है। मेरे द्वारा जो भी आपको अपडेट दी जाती है वो आपके बेनिफिट के लिए और बिल्कुल सटीक दी जाती है, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ। इसलिए दोस्तों जिन्होंने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना है, और जैसे ही दोस्तों इस बारे में अपडेट्स आएंगी तो हम चैनल पर जरूर डिस्कस करेंगे। इसलिए आपको बेल आइकॉन भी प्रेस कर देना है ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ तो तुरंत आप तक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचे। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ।